रादे कृष्णा दोस्तों कैसे हैं आप सब जवाब में रादे कृष्णा कमेंड में जरू लिके स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्प्रेच्वल सोर्स में आज हम बात करेंगे रिशी पंचिमी के विसेपर रिशी पंचिमी का महत्व उसकी पूजा विदी और रिशी पंचिमी की पौरानिक व्रतकता क्या है सभी आपको इस वीडियो में देखने मिलेगा एक पती पौरानिक व्रतकता में वर्णित किया गया है और रिशी पंचिमी के कारण उनका उद्धार हुआ कहानी बहुत ही रोचक है आप सभी इस पौरानिक व्रतकता को अवश्य जानिये और बने रहे वीडियो के अंतक और जानिये की आज की सलाह क्या है वो भी इस वीडियो में आपको देखने मिलेगा पहले हम रिशी पंचिमी के बारे में जानते हैं कि रिशी पंचिमी का महत्व क्या है रिशी पंचमी के दिन सबते रिश्यों की होती है बहुत ही धूमधाम से पूजा रिशी पंचमी का हिंदु धर्म में खास महत्व है ऐसी माननेता है कि अगर को इस तरी पिछले जन में किसी पाप के कारण इस जन में फल भोग रही है तो रिशी पंचमी के व्रत से उसे दुखों से चुटकारा मिलता है साथ ही सुहागन महिलाओं को इस व्रत को करने से उनकी मनोकामनाओं की पुड़ती होती है बादो महिने की सुकल पक्ष की पंचमी को रिशी पंचमी कहा जाता है इस वरत का हिंदु धर्म में खास महत्व है इस दिन इस्तरियां सबत रिश्यों की पूजा कर सौभागेवती होने का आशिरवात मांगती है इस बार रिशी पंचमी विवार की दिन पढ़ रहा है तो आईए जानते हैं कि हम आपको बताते हैं कि रिशी पंचमी की महिमा क्या है रिशी पंचमी का वरत हरी ताली का वरत के ठीक दूसरे दिन किया जाता है यह वरत नारियों के अटल सुहाग का प्रतीक होता है इस दिन स्त्रिया किसी देवी देवता की नहीं बलकि सब्त रिशियों की पूजा करती है ऐसी माननेता है कि मन से इस व्रत को करने से सभी दुख दोर होते हैं और घर में समरिद्धी आती है इस विशेज दिन सब्त रिशियों की धूम धाम से पूजा की जाती है रिशी पंचमी का हिंदो धर्म में खास महत्पर है, ऐसी माननेता है कि अगर कोई इस्तरी पिछले जन्म के पाप के कारण फल भोग रही है तो इस व्रत को करने से उसे दुखों से चुटकारा मिल जाता है तो आईए जानते हैं कि रिशी पंचमी और आनिक व्रत कता के बारे में व्रत कता क्या है उस व्रत किस प्रकार रिशी पंचमी पर सुनकर घर में सुक्सम रिद्धी ला सकते हैं और किस प्रकार अपने समस्त पापों से मुक्ती पा सकते हैं तो आईए सब सुलू करते हैं कि रिसी पंचमी की का जो उत्तम व्रत कता है उत्तम व्रत है उसको धारन करने से इस्तरियां सभी पापों से मुक्ती प्राप्त कर लेती है उससे पहले वाद्यप्रदमास के सुक्लपक्ष की पंचमी के व्रत को रिसी पंचमी व्रत कहा जाता ह यह गनेश चतूर्थी के बाद बनाया जाता है इसकी पूजा विदी क्या है आईए जानते हैं रिशी पंचमी के दिन सब्त रिश्यों की पूजा का विधान है इसलिए स्वक्षता पुर्वक इस्वरत को किया जाता है इस दिन महिलाएं सबसे पहले प्रातर असनान कर साफ कपड़े पहन लें फिर अपने घर में इस्तित मंदिर में सब्ति रिश्यों की प्रतिमा बनायें प्रतिमा बनाने के बाद गलस थापित कर धूब दीब जलायें और फल का भोग लगायें साथ ही महिलाएं रिसी पंचमी के दिन अन ग्रहन ना कर फलहार करें। ब्रत के दूसरे दिन ब्राम्भनों को भोजन करा के दान दें और उसके तत पश्चात भोजन करें। रिसी पंचमी के दिन सब तेशों का नाम लेने से भी बहुत पुन्य मिलता है। नाम इस प्रकार है आप भी इसे अवस्च लें इस मंत्र को करने से सब्तरिश्ची की कृपा प्राप्त होती है आईए जानते हैं कि रिसी पंचमी की पौरानिक व्रत कथा क्या है इस्टिर ने प्रश्ण किया कि हे देविश मैंने आपके मुख से अनेकों व्रत का श्रवन किया है अब आप कृपा करके पापों को नश्ट करने वाला को उत्तम रच सुनावे राजा के इन वश्णों को सुनकर श्री कृष्ण जी बोले कि हे राजेंद्र अब मैं आपको रिशी पंचमी का उत्तम रच सुनाता हूं जिसको धारन करने से इस्त्री समस्त पापों से मुक्ती प्राप्त कर लेती है इन अरोत्तम पूर समय में वृता सुर का वद करने के कारण इंद्र को ब्रह्म हत्या का महान पाप लगा था तब ब्रम्हा जी ने कृपा करके इंद्र के उस पाप को चार स्थानों में बाट दिया पहला अगनी की जौला में दूसरा नदियों के बरसाती जल में तीसरा परवतों में और चौथा स्त्री के रज में उस रजश्वला धर्मे में जाने अंजाने उससे जो भी पाप हो जाते हैं उनकी सुद्धी के लिए रिसी पंचिमी का वरत करना उत्तम माना जाता है वरत समान रूप से चारो वर्णों की स्त्रीयों को करना चाहिए इसी विषय में एक प्राचीन कथा का वर्णन मैं करता हूँ पत्योग में विदर्व देश में स्नेन जीत नामक राजा हुए वे प्रजा के पुत्रवत्र पालन करते थे उनके आचरन रिशी के समान थे उनके राज्य में समस्त वेदों का ग्याता समस्त जीवों का उकार करने वाला सुमित्र नामक एक रिशक ब्रामन निवास करता था उनकी इस्तरी जैस्री पती व्रता थी ब्रामन के अनेक नौका चाकर भी थे एक समय वर्षाकाल में जब वह साधवी खेती के कामों में लगी हुई थी तब वह रजश्वला हो भी हो गई हे राजन उसे अपने रजश्वला होने का भास हो गया किन्तु फिर भी वह घर ग्रिहस्ती के कारियों में लगी रही कुछ समय पश्चात वे दोनों इस्तरी पुरुस अपनी अपनी आयू भोग कर भृत्यों को प्राप्त हुई जैश्री अपने रितु दोस के कारण कुटिया बनी और सुमित्र को रजश्वला इस्तरी के संपर्क में आने के कारण बैल की योनी प्राप्त हुई क्योंकि रितु दोस के अतिरिक्त इन दोनों का और कोई भी अपराद नहीं था इस कारण इन दोनों को अपने पुर्व जरम का समस्त विवरन ग्याद रहा वे दोनों कुतिया और बैल के रूप में रहकर अपने पुत्र सुमित के यहां पलने लगे सुमित धर्मात्मा था और अतितियों का पूर्ण सत्कार किया करता था अपने पिता के शात के दिन उसने अपने घर ब्राम्हनों को जिमाने के लिए नाना प्रकार का भोजन सामगरी बनवाया वह ब्राम्हनों को निमंतरन दिया और अनेक प्रकार के भोजन सामगरी उनके सामने परोसा उसकी इस्तरी किसी काम से नहीं हुई थी तब एक सर्प ने आकर रसोई के बरतन में विश्वमन कर दिया सुमित की मा कुतिया के रूप में बैटी हुई यह सब देख रही थी अता उसने अपने पुत्र को ब्रह्म हत्या के पाप से बचाने की इक्छा से उस बरतन को स्पर्स कर लिया सुमित की पत्नी से कुत्या का यकृत सहान गया और वह उसी समय लोट आई और उसने यकृत्ते को देख लिया तब उसने गुस्से में आकर उसने एक जलती जी लकडी कुत्या के उपर दे मारी वह प्रति दिन रसोई में जो जूठन आदी सेस रहती थी उसकृत्या के सामने डाल दिया करती थी किन्तु उस दिन क्रोध के कारण वह भी उसने उसकृत्या को खाने को नहीं दिया तब रात्री के समय भूख से व्याकुल होकर वह कुत्या अपने पूर्व पती के पास आकर बोली हे ना आज मैं भूख से मरी जा रही हूँ वैसे तो प्रति दिन मेरा पुत्र खाने को मुझे कुछ देता था किन्तु आज उसने मुझे कुछ भी नहीं दिया है मैंने साप के विस वाले खीर के बरतन को ब्रह्म हत्या के भैसे छूकर अपवित्र कर दिया था इस कारण बहु ने मारा और खाने को भी नहीं दिया है तब बैल ने कहा कि हे बद्रे तेरे ही पापो के कारण में भी इसी योनी में आ पड़ा हूँ बोज़ा डोते डोते मेरी कमट तूट गई है और आज मैं दिन भर खेट जोतता रहा मेरे पुत्र ने भी आज मुझे भोजन नहीं दिया और उपर से मारा भी खुब है मुझे कश्ट दे कर श्राद को वेर्थ ही किया है अपने माता पिता की इन बातों को उनके पुत्र सुमित ने सुलिया उसने उसी समय जाकर उनको भर पिट भोजन कराया और उनके दुख से दुखी होकर वन में जाकर उसने रिश्यों से पूछा कि हे स्वामी मेरे माता पिता किन कर्मों के कारण इस योनी कुट हुए हैं और किस प्रकार उससे मुक्ति पा सकते हैं इस प्रकार गेवशन सुमित के वचन को सुनकर शवनकर सर्वतपा नामक महर्शी दया करके बोले कि पुविजन में तुम्हारी माता ने अपने उर्चिंकल स्वभाव के कारण रजश्वला होते हुए भी घर ग्रिहस्ती की समस्त वस्तूओं को स्पर्स किया था और तुम्हारे पिता ने उनको स्पर्स किया था इसी कारण वेकुतिया और बैल की योनी को प्राप्त हुए तुम उनकी मुक्ती के लिए रशी पंचिमी का व्रत धारन करो श्री कृष्ण जी बोले कि हे राजन महर्शी सर्वतपा के वश्लों को सुशवन करके सुमित अपने घर को आया और इसी पंचिमी का दिन आने पर उसने अपने स्त्री सहित उस व्रत को धारन किया और उसके पुन्ने को अपने माता पिता को दे दिया व्रत के प्रभाव से उसके माता पिता दोनों ही पशुयोनी से मुक्त हो गए और स्वर्ग को चले गए जो भी इस तरी इस वरत को धारन करती है वो समस्त सुखों को पाती है इसलिए इसी पंच्चमे के दिन इस वरत कता को अवश्य सुनना चाहिए और सबतुरिशी का जो मैंने आपको मंतर बताया है उस मंतर को भी अवश्य एक बार पढ़ ले या सुन ले जानते हैं कि आज की सला क्या है आज की सला में मैं आपको समाज में हर काम में विफलता या प्यस मिलता हूँ तो आप यश्य कैसे पा सकते हैं उसका उपाए मैं आज आपको इस वीजियो में बताऊंगी आज की सला में मेरा यही रहेगा कि अगर आपको हर काम में विफलता प्राप्त हो रही हो या प्यश मिल रहा हो तो आप इस उपाए को करके यश की प्राप्ती कर सकते हैं जिन लोगों को समाच में हर काम में विफलता मिलती है प्यश मिलता है वे लोग साल साल एक वस्तू है संस्क्रेट ने उसे लाजा कहते है उसे घी में मिलाकर गनपती मंत्रे से हवन करें तो कारे सिद्ध होते हैं यश की व्रिदी होती है और अभी गनेश चतुर्ती से गनेश उत्सवत भी चल रहा है दस दिनों का आप इस कारे को करके समाज में यश और कीड़ी पा सकते है अचा है कि आप सभी ने इस व्रतकता को अवश्य पूरा सुना होगा वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक अवश्य कीजे और अगर आप हमारे चैनल पर नए है तो सबस्क्राइब करके हमारे स्प्रिक्च्वल सोर्ष चैनल फैमिली का हिस्सा बनिये आज के वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ